नमस्कार, welcome to ChemShiksha. This particular question is from I I T Advance twenty seventeen paper and this question is from the section called chemical kinetics. Chemical kinetics से क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन, थियोरेटिकल क्वेश्चन बनाया है उसने, ध्यान से सुनने की कोशिश करना। देखिएगा तो जैसे कि सबसे पहले अगर मैं देखूं तो सबसे पहले आपको क्या कहा गया है, steric factor P के बारे में बात करी गई इस क्वेश्चन में। अगर आप टिपिकली कोलिजन थ्योरी से जाओ ना तो वो ये बोलता है कि मॉलिक्यूल्स एक दूसरे से जितना कोलाइड करेंगे, एक दूसरे से जितना टकराएंगे, उतनी ज़्यादा रिएक्शन होने की टेंडेंसी होगी, उतना ज़्यादा रिएक्शन फेवरेबल होने की टेंडेंसी होगी। तो वो कहता है more the number of collision more is the tendency of the reaction. अब अगर एक्सपेरिमेंटली देखा जाए तो एक्सपेरिमेंटली तो उसने जो इक्वेशन दिया वो क्या दिया, जैसे कि आर्हेनियस इक्वेशन था कुछ उससे मिलता जुलता, उसने बोला K is equals to some Z into E की power minus E A by R T, ऐसा इक्वेशन दिया उसने, जहां पे ये क्या था, ये रिप्रेजेंट कर रहा था नंबर ऑफ कोलिजन्स को, ये कोलिजन्स को रिप्रेजेंट कर रहा था। लेकिन अभी तक ये थ्योरी अधूरी थी। क्यों? क्योंकि इसने क्या किया था, कोलिजन थ्योरी ने अभी तक सिर्फ और सिर्फ इतनी ही बात करी थी कि Z क्या है, Z number of collisions है। लेकिन ऐसा कहा जाता है कि हमारे जो गैस के मॉलिक्यूल्स हैं वो एक सेकंड के अंदर मिलियन टाइम्स बार एक दूसरे से कोलाइड कर जाते हैं, एक दूसरे से टकरा जाते हैं। तो अगर मिलियन टाइम्स बार एक दूसरे से टकरा जाते हैं तो इसका मतलब तो एक सेकंड के अंदर गैस के मॉलिक्यूल्स बहुत फास्ट रिएक्ट करने चाहिए। लेकिन एक्चुअली में जब रिएक्शन फास्ट तो ऑब्वियसली होती है, लेकिन इतनी भी फास्ट नहीं होती जितना कि ये डाटा दिख रहा है हमें कि एक सेकंड के अंदर मिलियंस नंबर ऑफ कोलिजन हो जाएंगे। अगर सारे कोलिजन अच्छे होते होंगे, हर कोलिजन से अगर रिएक्शन हो जाएगी तो तो रिएक्शन बहुत फास्ट होनी चाहिए थी, लेकिन इतनी भी फास्ट नहीं होती है। वहां से ये बात समझ में आई कि ये जो इसने अभी तक इक्वेशन दी है इसमें कुछ गड़बड़ है, इसमें कुछ ना कुछ और भी ऐड करना पड़ेगा। उसने ये बोला कि ज़रूरी नहीं कि हर कोलिजन सक्सेसिव कोलिजन हो, ज़रूरी नहीं कि हर कोलिजन की वजह से आपका रिएक्शन हो। कुछ कोलिजन्स ऐसे होते हैं जो कि रिएक्शन को करवाते हैं, जिनके होने के बाद रिएक्शन होती है, और कुछ कोलिजन्स ऐसे होते हैं जिनके होने के बाद शायद रिएक्शन ना हो, वो उतना कोलिजन में उतनी ताकत नहीं थी कि वो शायद उस रिएक्शन को करा पाएँ, या फिर उनका प्रॉपर ओरिएंटेशन नहीं था। तो उसने वही बोला कि भाई रिएक्शन कराने के लिए एक प्रॉपर ओरिएंटेशन होने की ज़रूरत है, जो मॉलिक्यूल्स हैं उनकी प्रॉपर शेप होने की ज़रूरत है। आप अगर चाहते हो ए से बी टकराए तो ए से बी ही टकराना चाहिए, ठीक है, और बी भी अगर आप चाहो कि लेफ्ट साइड से टकराए तो ही रिएक्शन होगी, अगर बी राइट साइड से टकराएगा तो रिएक्शन ही नहीं होगी। तो इसका मतलब बहुत सारे फैक्टर्स हैं। बी का जो स्टेरिक फैक्टर है वो भी मैटर करता है, उसका ओरिएंटेशन कि वो लेफ्ट साइड से टकरा रहा है कि राइट साइड से टकरा रहा है वो भी मैटर करता है। तो उसने क्या करा, उसने ये बोला कि अकेले जेड से काम नहीं चलेगा, यहाँ पे एक हमें steric factor P भी इंट्रोड्यूस करना पड़ेगा, पी भी इंट्रोड्यूस करना पड़ेगा, तब जाके ये रिएक्शन एक्चुअल में कंप्लीट होगी। तो वहां से उसने बोला कि ये जो Z into P है, ये मिला के बोल दो, इसको बोल दो आर्हेनियस कांस्टेंट ए। तब जाके वो आर्हेनियस की इक्वेशन आई थी, k is equals to क्या आया था, Arrhenius constant K into E की power minus E A by R T. जहां से मैं ये कह सकता हूं, अब इस डाटा से इतना सब बातें कहने के बाद अब मैं ये कह सकता हूं क्या कि ये जो Z जो मेरा था into P is equals to है A, जिसमें से A क्या है, A तो वो है जो कि एक्चुअली में कोलिजन्स हो रहे हैं और Z वो है जो कि थ्योरेटिकली हम सोच रहे थे। जैसे मैंने अभी गैस का एग्जांपल दिया, मैंने बोला मिलियंस कोलिजन हो रहे थे, लेकिन मिलियन के मिलियन सारे के सारे थोड़ा ना आपके रिएक्शन में रिएक्शन कराने में संभव है, समझ रहे हो मेरी बात? मतलब उसमें से हो सकता है कि कुछ तो रिएक्शन करा रहे होंगे और कुछ मॉलिक्यूल्स रिएक्शन कराने में असमर्थ होंगे। तो इसका मतलब है ये क्या है, ये तो टोटल कोलिजन दिखा रहा है, ये तो क्या है, ये तो एक तरह से थ्योरेटिकल बात कर रहा है। ये Z क्या है, ये Z तो थ्योरेटिकल कोलिजन को दिखा रहा है, जबकि ये एक्सपेरिमेंटल कोलिजन को दिखा रहा है, ये एक्चुअल कोलिजन्स को दिखा रहा है जो हो रहे हैं। ठीक है जी। तो यहाँ से अगर मैं इस P को निकालूं, ये स्टेरिक फैक्टर P को निकालूं, वो क्या आता है, वो आता है A, मतलब आर्हेनियस कांस्टेंट A जो कि एक्सपेरिमेंटल कोलिजन्स को दिखा रहा है, डिवाइडेड बाय Z जो कि आपका थ्योरेटिकल कोलिजन को दिखा रहा है, या फिर मैं कहूँ टोटल कोलिजन्स को दिखा रहा है। अब आप मेरी एक बात बहुत ध्यान से सुनो। आइडियली अभी तक हमने क्वेश्चन कुछ नहीं पढ़ा, क्वेश्चन में क्या कह रहा है क्या नहीं कह रहा है पढ़ेंगे। पहले जरा मेरे को ये बताओ, आपको इतना तो समझ में आ रहा है कि ऑलवेज जो Z होगा वो बड़ा ही होना चाहिए A से। वही तो मैंने आपको बोला कि मिलियन टाइम्स कोलिजन होते होंगे, लेकिन उतने तब सारे के सारे हो सकता है सारे ही कोलिजन्स रिजल्ट ना करें आपके रिएक्शन को होने में। तो इसका मतलब है कि Z हमेशा ज़्यादा रहेगा और A हमेशा कम रहेगा, जिसकी वजह से क्या है, अगर ये ज़्यादा रहेगा ये कम रहेगा तो P क्या है, P हमेशा ऑलवेज हमारा वन से कम कम आना चाहिए आइडियली। तो मैंने बोला it should be like this, P one से कम होना चाहिए था। लेकिन यहाँ इस क्वेश्चन में स्टेरिक फैक्टर P का जो डाटा दिया गया वो दिया गया फोर पॉइंट फाइव, जो कि थोड़ा सा इम्पॉसिबल तो है, लेकिन क्वेश्चन में कह रहा है तो हमें मानना पड़ेगा भाई, है ना जी। तो वैसे तो हो ही नहीं सकता, लेकिन अगर इसने बोला है तो मान लेते हैं, ठीक है। और इसी के आधार पे इसने ये क्वेश्चन डिजाइन किया है। कह रहा है मान लो कि अगर P की वैल्यू फोर पॉइंट फाइव आ जाए, वन से बहुत बड़ी है, तो अब बताओ कि अब अगर मैं ये सारे स्टेटमेंट कहूँ तो कौन कौन से स्टेटमेंट ट्रू है। तो अगर इसने ऐसा बोल दिया ना तो इसका क्या इंटरप्रिटेशन निकलता है, इसका इंटरप्रिटेशन ये निकलता है, जो कि एक्चुअली शायद हो कभी नहीं सकता, लेकिन फिर भी अगर ये कह रहा है तो हम मान लेते हैं। ये शायद ऐसा कुछ कह रहा है कि पी एक्सपेरिमेंट ए एक्सपेरिमेंटल जो नंबर ऑफ कोलिजन एक्सपेरिमेंटली हो रहे हैं ना वो बहुत ज़्यादा है एज कम्पेयर टू जो थियोरेटिकल हो रहे हैं। ये तो ऐसा कुछ कह रहा है, कोई बात नहीं, असंभव है, लेकिन फिर भी जो क्वेश्चन में दिया है हम उस हिसाब से बात कर रहे हैं। तो फिलहाल अगर देखें तो इस क्वेश्चन में अब आपको क्या है जी, दो स्टेटमेंट पकड़ में आ गए। कह रहा है experimental determined value of frequency factor, A को या फिर Z को फ्रीक्वेंसी फैक्टर बोलते हैं, उसमें से क्या कह रहा है एक्सपेरिमेंटली डिटरमाइंड वाली जो वैल्यू है वो बहुत ज़्यादा है किससे, जो आपकी प्रेडिक्टेड हो रही है आर्हेनियस से।
तो एक्चुअली में मतलब ये है कि जो आपकी एक्सपेरिमेंटल वैल्यू है वो ज़्यादा है थियोरेटिकल से, तो ये स्टेटमेंट आपका सही दिया है। अगर स्टेटमेंट नंबर डी की बात करूँ तो स्टेटमेंट नंबर डी भी वैसे अगर देखें तो गलत कह रहा है, क्योंकि ये इसका जस्ट उल्टा स्टेटमेंट है। ये तो ये कह रहा है कि जो एक्सपेरिमेंटल वाला है वो कम है और थियोरेटिकल वाला ज़्यादा है, तो ये स्टेटमेंट गलत है। फोर पॉइंट फाइव वैल्यू तो तब आएगी जब एक्सपेरिमेंटल वाला ज़्यादा हो और थियोरेटिकल वाला कम हो। इसका मतलब है ऑप्शन नंबर बी सही है, ऑप्शन नंबर डी गलत है। अब आ जाते हैं ऑप्शन नंबर सी पे। ऑप्शन नंबर सी कह रहा है कि सिंस वैल्यू इतनी हाई है तो इस रिएक्शन को कराने के लिए कैटलिस्ट लगेगा। अरे भाई कैटलिस्ट क्यों लगेगा जब रिएक्शन इतने प्यार से हो ही रहा है। आप ये कह रहे हो मिलियन टाइम्स जो आपके कोलिजन होते हैं तो उससे भी ज़्यादा कोलिजन्स हो रहे हैं, तो अगर इतने ज़्यादा हो रहे हैं कि थियोरेटिकली जो आप सोच सकते थे मैक्सिमम उससे भी ज़्यादा नंबर ऑफ कोलिजन्स हो रहे हैं, उससे भी ज़्यादा कोलिजन्स हो रहे हैं, ऐसे में तो रिएक्शन प्यार से हो जाएगी ना, आपको थोड़ा ना कैटलिस्ट लगाना पड़ेगा। तो ये तो कह रहा है फोर पॉइंट फाइव वैल्यू की वजह से तो आपको रिएक्शन में कैटलिस्ट लगाना पड़ेगा। नहीं भाई, कोई कैटलिस्ट नहीं लगाना पड़ेगा, रिएक्शन तो बड़े प्यार से हो जाएगी। कोई कहने स्टेटमेंट नंबर ए पे आता हूँ, कह रहा है the activation energy of the reaction is unaffected by the value of steric factor. कह रहा है जो एक्टिवेशन एनर्जी है रिएक्शन की स्टेरिक फैक्टर से अनअफेक्टेड रहती है। तो ये तो जनरल थियोरेटिकल कॉन्सेप्ट है कि बिल्कुल सही है, ये बिल्कुल सही बात कह रहा है। इसका इस सब थ्योरी से ज़्यादा कोई लेना देना नहीं है। आप सीधा सीधा समझ सकते हो कि एक्टिवेशन एनर्जी का क्या एक्चुअली में स्टेरिक फैक्टर पे कोई डिपेंडेंसी है? नहीं जी, उसका नेचर ऑफ रिएक्शन पे हो सकता है, लेकिन स्टेरिक फैक्टर पे कोई डिपेंडेंसी नहीं है। That's why हम कहेंगे एक्टिवेशन एनर्जी is independent और unaffected by the steric factor. ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, ये थियोरेटिकल स्टेटमेंट है, ये सही है। That's why the answer for this question must be option number A and option number B only.
Okay, so I hope I helped you. Please subscribe ChemShiksha. Thank you.